दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, बिहार में अब अनलॉक पाँच की तैयारी में सरकार, तीन अगस्त के बाद सीएमजी की बैठक में होगा फैसला। जी हां, कोरोना की दूसरी लहर के बीच राज्य सरकार ने पहले लॉकडाउन किया और उसके बाद धीरे धीरे अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई। बिहार में अभी भी अनलॉक चार लागू है। कई क्षेत्रों में सरकार की तरफ से बंदिशें जारी है, लेकिन अब नीतीश सरकार ने अनलॉक पाँच के लिए कवायद शुरू कर दी है। अनलॉक चार की समय सीमा छह अगस्त को खत्म हो रही है। इसके बाद छूट का दायरा कैसे बढ़ाया जाए, इसके लिए सरकार ने फीडबैक लेना शुरू कर दिया है। बिहार के मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने सभी जिलों के डीएम के साथ इस मामले पर बातचीत की। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शुक्रवार को मुख्य सचिव ने अनलॉक पाँच पर फीडबैक लिया। जिला स्तर पर मौजूदा स्थिति को समझने के साथ साथ मुख्य सचिव से अनलॉक पाँच के दौरान दुकानों के खुलने के समय और बढ़ाए जाने के साथ साथ धार्मिक स्थलों और शॉपिंग मॉल खोले जाने को लेकर भी सभी से राय शुमारी की गई। पटना विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन करना चाह रहे छात्रों के लिए अच्छी खबर, इस बार नहीं होगा एंट्रेंस टेस्ट। जी हां, पटना विश्वविद्यालय के स्नातक पाठ्यक्रमों में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन एक अगस्त से लिए जाएंगे। आवेदन प्रक्रिया 20 अगस्त तक चलेगी। कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए विश्वविद्यालय प्रशासन ने सत्र 2021-22 के लिए एंट्रेंस टेस्ट नहीं लेने का फैसला किया है। इसके लिए राजभवन से आदेश लेने की प्रक्रिया चल रही है। राजभवन से आदेश मिलने के प्रत्याशा में ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जारी है। इसमें पटना विश्वविद्यालय के स्नातक नियमित सेल्फ फाइनेंस एवं व्यावसायिक कोर्स में भी नामांकन लिया जा सकता है। एक आवेदन से छात्र अपनी सुविधा अनुसार सभी संकाय में नामांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं। पटना विश्वविद्यालय के कुल सचिव डॉक्टर जितेंद्र कुमार ने बताया कि तीन वर्षीय स्नातक नियमित पाठ्यक्रम बीए, बीएससी एवं बीकॉम, सेल्फ फाइनेंस व्यावसायिक पाठ्यक्रम BCom, BCA, BBA, BA in mass communication, BA in social work, BSc in biotechnology, BA in functional English, BSc in environment science में नामांकन होगा। इसके अतिरिक्त LLB, bachelor of library science, bachelor of fine arts एवं अन्य पीजी कार्यक्रम को लेकर भी यह अधिसूचना जारी की गई है। पटना विश्वविद्यालय में नामांकन प्रक्रिया में केवल 2021-22 सत्र के लिए एंट्रेंस टेस्ट से छात्रों को छूट दी गई है। बड़ी खबर, डीएलएड कोर्स में नामांकन को 18 अगस्त से आवेदन शुरू। जहां बिहार के राजकीय शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों में शैक्षणिक सत्र 2021-22 में डीएलएड कोर्स में नामांकन की अधिसूचना गुरुवार को शिक्षा विभाग ने जारी कर दी है। लगातार तीसरे साल नामांकन की प्रक्रिया संयुक्त प्रवेश परीक्षा की जगह सभी शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय द्वारा अलग अलग चलाए जाएंगे। यह महाविद्यालय व संस्थान प्राप्त आवेदनों के आधार पर मेगा सूची बनाएंगे और उसी के आधार पर नामांकन लिया जाएगा। सभी संस्थान एनसीटी द्वारा उनके लिए गए स्वीकृति की गई सीटों के अपेक्षा नामांकन की प्रक्रिया आरंभ करेगी। कोई भी कॉलेज नामांकन के अलग से सूचना निर्गत नहीं करेगा। शिक्षा विभाग द्वारा जारी डीएलएड नामांकन शेड्यूल के मुताबिक इच्छुक विद्यार्थी 18 अगस्त से 1 सितंबर तक राज्य के जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, प्राथमिक शिक्षक शिक्षा महाविद्यालय और प्रखंड अध्यापक शिक्षा संस्थान में आवेदन कर सकेंगे। साथ ही आपको बता दें कि 9 सितंबर को मेगा सूची का निर्माण और नामांकन समिति की बैठक होगी। गया, मुंगेर समेत बिहार के सात जिलों में मलेरिया के 80 फीसदी मामले मिले, अलर्ट मोड में स्वास्थ्य विभाग। जी हां, बिहार के सात जिलों में मलेरिया के 80 फीसदी मामले पाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा मलेरिया की रोकथाम को लेकर दवाओं का छिड़काव कराया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि बरसात के मौसम में मच्छरों से फैलने वाले रोगों की आशंका को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग द्वारा इसकी रोकथाम को लेकर आवश्यक तैयारी की गई है। मलेरिया प्रभावित जिलों की पहचान लगातार तीन साल के केस लोड के मुताबिक की जाती है। इस लिहाज से राज्य के सात जिलों में मलेरिया के 80 फीसदी मामले सामने आए हैं। इसमें गया, कैमूर, मुंगेर, औरंगाबाद, नवादा, रोहतास एवं जमुई शामिल है। साथ ही स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि मलेरिया के बेहतर रोकथाम एवं इलाज के लिए जरूरी है कि लक्षण वाले मरीजों को सही समय पर मलेरिया की जांच हो सके। इसके लिए आशा कार्यकर्ताओं को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। बड़ी खबर, बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा की तिथि में एक बार फिर से बदलाव, ग्यारह की जगह अब तेरह अगस्त को होगी परीक्षा। जी हां, कोरोना वायरस ने देश की अर्थव्यवस्था सहित जनजीवन को बेपटरी कर दिया है। कोरोना की वजह से ही बीते दो साल से एकेडमिक कैलेंडर भी बेपटरी हो रहा है। इसी बीच साल 2021 के लिए बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा की तिथि में पांचवी बार बदलाव किया गया है। पहले ये परीक्षा ग्यारह अगस्त को होने वाली थी, जिसे दो दिन आगे बढ़ाकर तेरह अगस्त कर दिया है। इसके लिए अभ्यर्थी चार अगस्त से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा तेरह अगस्त को सुबह ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक आयोजित की जाएगी। बड़ी खबर, बिहार के चालीस हजार आशा कर्मियों को मिलेगा स्मार्टफोन। जी हां, राज्य के चालीस हजार से अधिक आशा कर्मियों को स्मार्टफोन दिया जाएगा। पंद्रह अगस्त के पहले सरकार सूबे के सभी आशा कर्मियों को स्मार्टफोन मुहैया करा देगी। वहीं सूबे के सभी एएनएम और आशा कर्मियों को विभिन्न प्रकार के उपकरण युक्त किट भी दी जाएगी। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विधानसभा में वित्तीय वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस के लिए प्रथम अनुपूरक बजट के तहत अनुदान मांग के जवाब के दौरान सदन में यह घोषणा की है। बड़ी खबर, आंधी आए या तूफान, बिहार के ग्रामीण इलाकों की बत्ती नहीं होगी गुल, एक फीडर बंद होने पर दूसरे से मिलती रहेगी बिजली। जी हां, बिहार के ग्रामीण इलाकों में निर्बाध बिजली मुहैया कराने के लिए कंपनी ने विशेष कार्य योजना बनाई है। आंधी तूफान या किसी भी तरह की कृत्रिम या प्राकृतिक आपदा आने पर ग्रामीण इलाकों को बिजली मिलती रहे, इसके लिए आपस में तैंतीस केवी के फीडरों को जोड़ा जाएगा। नई व्यवस्था में अगर एक फीडर किसी कारण से बंद हो जाएगा तो दूसरे से पावर सब स्टेशन को बिजली आपूर्ति शुरू हो जाएगी। योजना के कार्यान्वयन की मंजूरी मिल चुकी है और मौजूदा वित्तीय वर्ष में ही इस पर काम शुरू हो जाएगा।
बिहार में आयुष्मान कार्ड होने के बाद भी भटकते रहते हैं लोग, शिकायत के मामले में पांचवें नंबर पर पहुंचा बिहार। जी हां, केंद्र सरकार ने लोगों को राहत देने के लिए आयुष्मान कार्ड जारी किया है, लेकिन व्यवस्था इतनी लचर है कि लोगों के पास आयुष्मान कार्ड रहते हुए भी वे अपना कैशलेस इलाज नहीं करवा पा रहे हैं। इस तरह की शिकायतें आम हो गई है और यह बात केंद्र सरकार की ओर से जारी रिपोर्ट से भी उजागर हो गई है। शिकायत के मामले में बिहार पूरे देश में पांचवें स्थान पर है। सत्ताईस जुलाई दो हजार इक्कीस तक देश भर से इक्कीस सौ सात शिकायतें मिली है, जिसमें दो सौ चौदह शिकायतें बिहार से की गई है। रिपोर्ट के अनुसार आयुष्मान कार्ड रहने के बाद भी प्राइवेट अस्पताल मरीजों का इलाज नहीं करते हैं। खास बात है कि इलाज नहीं कराने वाले में सरकारी अस्पताल भी शामिल है। इस बाबत बिहार से दो सौ चौदह शिकायतें केंद्र के पास गई है। इन दो सौ चौदह शिकायतों में से एक सौ सत्तर प्राइवेट अस्पतालों के खिलाफ शिकायतें की गई है, जबकि शेष सरकारी अस्पतालों की है। देश भर में इलाज से इनकार के मामले में बिहार पांचवें स्थान पर है। खबर, बिहार में अब मोबाइल पर एक क्लिक से सुलझ जाएंगे जमीन से जुड़े मामले, इस वेबसाइट का करें इस्तेमाल। जी हां, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने ऑनलाइन म्यूटेशन के लिए बने अपने वेबसाइट को सुधार के बाद रिलॉन्च किया है। शनिवार को इसके लिए आयोजित समारोह में विभागीय मंत्री राम सूरत राय ने कहा कि सॉफ्टवेयर में सुधार के बाद अब आम लोग आसानी से विभाग की ऑनलाइन सेवाएं ले सकेंगे। म्यूटेशन के अलावा इससे जुड़े हर तरह के विवाद का निपटारा जल्द ही ऑनलाइन पद्धति से होगा। इससे पहले शिकायत मिल रही थी कि लोगों को अपनी जमाबंदी देखने में परेशानी हो रही है। अब website Bihar Bhumi dot Bihar dot government dot in से समस्याओं का निपटारा हो जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों के करीब अंठावन हजार पद है रिक्त, नीतीश सरकार का सदन में जवाब। जी हां, बिहार में पुलिस विभाग में करीब अंठावन हजार पदाधिकारियों और कर्मियों के पद खाली है। यह जानकारी सरकार ने सदन में दी है। सरकार ने बताया कि राज्य में स्वीकृत पद के आलोक में सत्तावन हजार चार सौ इक्यावन पुलिस पदाधिकारियों व कर्मियों की कमी है। गुरुवार को ललन कुमार सराफ के सवाल के जवाब में प्रभारी गृह मंत्री ने सदन को बताया कि राज्य में पुलिस पदाधिकारियों व कर्मियों के स्वीकृत पदों की संख्या एक लाख बयालीस हजार दो सौ सत्रह है, जबकि वर्तमान में सत्तासी हजार एक सौ पैंसठ पुलिस पदाधिकारी व कर्मी कार्यरत है। बड़ी खबर, बिहार में पहली बार आयोजित होगा biggest dance talent hunt I am dance, तीस जुलाई से सत्ताईस अगस्त तक होगा रजिस्ट्रेशन। जी हां, बिहार की गलियों में छुपी नृत्य प्रतिभाओं को राष्ट्रीय स्तर का मंच देने के लिए बिहार में पहली बार biggest dance talent hunt I am dance का आयोजन किया जा रहा है। इस बिगेस्ट डांस टैलेंट हंट का आयोजन सिग्निफिकेंट एंटरटेनमेंट रियायत फाउंडेशन के एसोसिएशन के साथ मिलकर कर रही है। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन के लिए सिग्निफिकेंट एंटरटेनमेंट का ऐप डाउनलोड करना होगा, जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन की समय सीमा आज यानी 30 जुलाई से 27 अगस्त तक रखा गया है।
खबर, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का बड़ा ऐलान, पंजीकृत स्कूल में गरीब छात्रों को परेशानी हुई तो होगी कार्रवाई। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि शिक्षा का अधिकार के तहत पंजीकृत स्कूल में गरीब छात्रों को असुविधा हुई तो सरकार कार्रवाई करेगी। प्रावधान के अनुसार सभी पंजीकृत स्कूलों को 25 प्रतिशत वंचित और कमजोर वर्ग के बच्चों का नामांकन लेना है। मंत्री विधान परिषद में शुक्रवार को रामचंद्र पूर्वे के अल्प सूचित प्रश्न का जवाब दे रहे प्रश्नकर्ता ने चार का नाम देते हुए कहा था कि इन स्कूलों में गरीब छात्रों का नामांकन तो हुआ, लेकिन बाद में प्रबंधन ने उन्हें निकाल दिया। जवाब देते हुए मंत्री ने कहा कि प्रश्न में सन्निहित दो पटना और दानापुर के स्कूलों का पंजीकरण नहीं है। शेष दो स्कूलों में नामांकित बच्चे आज भी पढ़ रहे हैं। कोरोना के कारण स्कूल बंद रहने से इन्हें परेशानी हुई होगी। किसी को स्कूल से निकाले जाने की सूचना नहीं है। बिहार में हाई स्कूल शिक्षक नियोजन को 18 अगस्त से 17 सितंबर तक लिए जाएंगे आवेदन। जी हां, शिक्षा विभाग ने छठे चरण के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में तैंतीस हजार से अधिक शिक्षकों की चल रही वर्तमान नियोजन प्रक्रिया पुनर्निर्धारित की है। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने इसका नया शेड्यूल जारी किया है। इसके अनुसार 18 अगस्त से 17 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। हालांकि जिन अभ्यर्थियों ने पहले आवेदन किया है उन्हें फिर से आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी। राज्य के सरकारी स्कूलों में अब फिजिकल और हेल्थ ट्रेनर की होगी बहाली, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने की घोषणा। जी हां, बिहार के सभी सरकारी स्कूलों में जल्द ही फिजिकल और हेल्थ ट्रेनर की बहाली होगी। सरकारी स्कूलों में शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशकों के पद पर नियुक्ति का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अब अच्छी खबर है। राज्य सरकार ने जल्द ही इसकी नियोजन प्रक्रिया शुरू करने का फैसला किया है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने विधानसभा में इसकी जानकारी दी है। विजय कुमार चौधरी ने कहा कि इसके लिए प्रशासनिक पद वर्ग समिति की सहमति मिल चुकी है। अब अंतिम रूप से नियोजन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। सरकार ने विधानसभा में इस बात की भी जानकारी दी है कि शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशक के संवर्ग में भी आरक्षण की नीति समान रूप से लागू। और अंत की बड़ी खबर, पटना में झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों के लिए बनेगी बहुमंजिली इमारत। जी हां, बिहार के उप मुख्यमंत्री सह नगर विकास एवं आवास मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि सुशासन के कार्यक्रम 2020-25 के तहत आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय टू के तहत शहरी गरीबों को बहुमंजिला भवन बनाकर पक्का मकान दिलाने की योजना है। उन्होंने कहा कि इस योजना के तहत पटना नगर निगम क्षेत्र में सार्वजनिक भूमि पर स्थित स्लम बस्तियों में रह रहे शहरी आवासीय परिवार को भी आवास उपलब्ध कराया जाएगा। उप मुख्यमंत्री ने यह बात विधानसभा में दीघा विधायक संजीव चौरसिया के गैर सरकारी संकल्प के जवाब में कही। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि अनलॉक पाँच के तहत बिहार में कौन कौन सी छूट मिलनी चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।